नमस्कार, जानते हैं रक्षाबंधन को लेकर इस साल भी पिछले साल की तरह कंफ्यूजन की स्थिति है। शुभ मुहूर्त पर होने वाले इस त्योहार पर कैसा ग्रहण लगा है, कोई टाइम ही नहीं मिल रहा है कब राखी बांधें। ऐसा कंफ्यूजन आपके साथ भी होगा। 30 अगस्त या 31 अगस्त कब मनाए राखी और ये भद्रा क्या है? दरअसल 30 अगस्त को पूर्णिमा लग रही है, लेकिन भद्रकाल होने के कारण 30 अगस्त को राखी नहीं बांधी जा सकती। वहीं 31 अगस्त को पूर्णिमा कुछ समय के लिए है, इसलिए कंफ्यूजन ये है कि रक्षाबंधन कब मनानी चाहिए। लेकिन सबसे ज़रूरी ये है कि आखिर भद्रा क्या है और कौन है और इसमें राखी क्यों नहीं बांधनी या बंधवानी चाहिए, भद्रा काल को अशुभ क्यों मानते हैं। इसलिए अब हम जानेंगे कि यह भद्रा क्या है। तो साथियों, भद्रा जो है, पुराणों के मुताबिक भद्रा को शनिदेव की बहन और सूर्यदेव की पुत्री बताया गया है। स्वभाव में भद्रा भी अपने भाई शनि की तरह कठोर है। ब्रह्मा जी ने इनको काल गणना में विशेष स्थान दिया है। काल गणना मतलब पंचांग। हिंदू पंचांग को पांच प्रमुख अंगों में बांटा गया है: तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इसमें ग्यारह करण होते हैं, जिनमें से सातवें करण विष्टि का नाम भद्रा बताया गया है। हिंदू पंचांग के मुताबिक रक्षाबंधन मुहूर्त में भद्रा काल का विशेष ध्यान रखा जाता है। माना जाता है कि भद्रा का समय राखी बांधने के लिए अशुभ होता है। इसके पीछे की वजह भगवान शिव और रावण से जुड़ी एक कथा है। तो अब हम जानते हैं कि भद्रा काल में राखी क्यों नहीं बद-, बंधवानी चाहिए या बांधनी चाहिए। पौराणिक कथाओं के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि शूर्पणखा ने अपने भाई रावण को भद्रा काल में ही राखी बांधी थी, जिसके कारण रावण के पूरे कुल का विनाश हो गया, रावण का अंत हुआ। इस कारण भद्रा काल में राखी नहीं बांधनी चाहिए। वहीं ये भी कहा जाता है कि भद्रा के वक्त भगवान शिव तांडव करते हैं और वो काफी क्रोध में होते हैं। ऐसे में अगर उस समय कुछ भी शुभ काम करें तो उसे शिव जी के गुस्से का सामना करना पड़ेगा, अच्छे काम भी बिगड़ सकते हैं। इस कारण भद्रा काल में राखी नहीं बांधते हैं और ना ही बंधवाते हैं। अब हम जानेंगे कि राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है और भद्रा कितने बजे तक है। कैसे पता चलता है कि कब है भद्रा? भद्रा के वक्त यात्रा मांगलिक कार्य निषेध है। रक्षाबंधन को शुभ माना गया है, इस वजह से भद्रा में राखी नहीं बांधी जाती। पंडित दीपक शुक्ल के मुताबिक चंद्रमा की राशि से भद्रा का वास निर्धारित किया जाता है। मान्यता है कि जब चंद्रमा कर्क, सिंह, कुंभ या मीन राशि में होता है, तब भद्रा का वास पृथ्वी पर होता है। चंद्रमा जब मेष, वृष, मिथुन या वृश्चिक में रहता है, तब भद्रा का वास स्वर्गलोक में रहता है। चंद्रमा के कन्या, तुला, धनु या मकर राशि में स्थित होने पर भद्रा का वास पाताल लोक में माना गया है। गणनाओं में भद्रा का पृथ्वी पर वास भारी माना गया है। इस वजह से हमें पता चलता है कि इस टाइम पे भद्रा है या इस दिन पे भद्रा है कि नहीं। इसीलिए हम तिथि वार वगैरह देखकर यह निश्चित कर लेते हैं कि भद्रा तो नहीं है, क्योंकि भद्रा में शुभ कार्य नहीं होते हैं। रक्षाबंधन में भद्रा का समय 30 अगस्त को श्रावण शुक्ल की पूर्णिमा सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से लग जाएगी, लेकिन पूर्णिमा तिथि और श्रावण नक्षत्र के साथ भद्रा काल की शुरुआत होगी। भद्रा काल 30 अगस्त को रात नौ बजकर एक मिनट पर समाप्त होगा। इसके बाद शुभ मुहूर्त शुरू होगा। इसलिए 30 अगस्त 2023 को राखी नहीं बांध सकते। 30 अगस्त 2023 को अगर राखी बांधना चाहते हैं तो रात नौ बजकर एक मिनट के बाद ही संभव है। हालांकि सूर्यास्त के बाद कोई मंगल काम नहीं किया जाता है, इसलिए 31 अगस्त को राखी मनाना सही रहेगा। 31 अगस्त को उदया पूर्णिमा में ही रक्षाबंधन मनाना उचित रहेगा, क्योंकि उदया तिथि की मान्यता सूर्यास्त तक रहती है, इसलिए पूरे दिन रक्षाबंधन मनाया जा सकता है।